को क्या करते हैं एक यूनिट सर्कल को यह यूनिट सर्कल है मतलब जिसका रेडियस वान है यह तीट जिवान है अगर एनेथ रूट्स होए तो देविल डिवाइट इस सर्कामफ्रेंट इन एकुल पार्ट्स ठीक है अब आजाते हैं क्यों जो अलगा टोपिक करने वाले अप एक यूप जो की यह है1 1,0 अब इसको solve करो x square plus x plus 1 ठीक है यह क्या है d निकालता हूं उसका तो क्या आता है minus b square that is 1 b square minus 4ac 4 ac यह यह आएगा ठीक है यह आएगा ठीक है यह आएगा ठीक है यह b square है तो यह तो प्लस 1 ही होगा ठीक है b square minus 4ac d आया माइनस 3 तो root क्यों होते है x1,x2 क्यों हो जाएगा minus 1 plus minus minus root 3 by 2 minus root 3 को मैं कैसे लेख सेते हूं minus 1 plus plus minus iota root 3 by 2 ठीक है तो बहुत रूट क्यों होगा देखो इसको मैं अगर उसमें रिकनाओ minus half plus minus iota root 3 by 2 तो यह वाला जो point है यह क्यों हो जाएगा this is minus half comma root 3 by 2 और similarly यह वाला जो point है यह third point में लाएकर दाई कमा जाएगा minus half comma minus root 3 by 2 ठीक है अगर यह रही है देखो इसका angle argument निकालने के हमें जरूत नहीं है इनके roots का वो खुद कैसे निकाल सकते हैं अगर यह circumference को तीन equal parts में divide कर रहा है तो इसका अंब क्या होगा 2 pi को यह 3 equal parts में divide कर रहा it is dividing 2 pi in 3 equal parts ठीक है तो यह हो जाएगा तो हर एक angle at a difference of 2 pi by 3 बनेगा तो पहले वाला एंगल यह है 2 pi by 3 पे next वाला एंगल उसके difference भी क्या है 2 pi by 3 तो इसका मदलब क्या होगा यह वाला जो point है this becomes 4 pi by 3 और यह होता है तो pi by 3 पे और अगर इसकी principal value branch से निकालेंगे answer तो देखो principal value branch से क्या answer आएगा इसका सुमझ करना ही है मैं कुछ हैंगी इसमें third quadrant में अगर answer आते तो क्या करते हैं उसका वो कर देना बस इसका ठीक है alpha minus pi करते थे ना वो ही करना है इसमें ठीक है तो यह वाली जो value है उस value को क्या कहते है this value is called omega इसको और इस वाले road को क्याते है omega square so omega 1 and omega square are three gigants of unity 1 omega omega square ठीक है अब इनमें वो सारी properties लगेंगी जो हमने अभी पीछे करनी that is sum of roots is 0 so 1 plus omega plus omega square is equal to 0 तो अब करो product of roots product of roots क्या होगा हमने कर राता if n is even तो minus 1 if n is odd it will be 1 तो product क्या है omega cube omega cube is 1 because product is power लेको क्या है हम third root निकाल दे है cube root तो cube क्या है odd number तो 1 होगा ठीक है तो यह दो important properties है इसकी ठीक है एक और property क्या है mod omega is equal to mod omega square ठीक है दोनों का modulus अगर निकाल होगे तो they have same modulus all right दूसरी property बल्कि इनका भी देखाता हो modulus की value क्या होगी यह चलो निकालते है modulus का value क्या होगा इनका यह होगा half का square plus root 3 by 2 का square is equal to 1 by 4 plus 3 by 4 which is equal to 1 that means 1 so अपसे यह भी root बन जाता है कि हर root cube root का in fact जो भी nth root भी लोगे तो उनका modulus जो होगा that will be 1 only ठीक है एक यह property होई फिर next property होती है conjugate conjugate of omega is equal to omega square और omega square का conjugate होता है omega क्यों पिन में लेखो यहाँ पर देखोगा difference है कितना इन में omega square में imaginary part minus है और यहाँ पर positive है तो इसका अधर में लेता हूं conjugate तो यहाँ minus आ जाएगा जो कि omega square बन जाता है omega square में minus लेलो तो minus minus plus बन जाता है जिससे omega answer आ जाता है सो यह minus आ जाता है जो है तो यह कार देखोगा जाता है तो यह तो यह दो okay